हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel B and B stock market में। अगर आप भी share बाज़ार में निवेश करना चाहते हैं या अभी स्टार्ट किया है तो अक्सर एक सवाल मन में आता होगा कि BSE में निवेश करें या nse में। चलिए जानते हैं दोनों में क्या अंतर है। इससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, जिससे कि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। corona पीरियड में हमने देखा share बाजार बुरी तरह गिरा और न्यू रिकॉर्ड्स भी बनाए। उस समय काफ़ी लोग stock market से नए जुड़े, जिनके मन में ये क्वेश्चन रहता है कि BSE में निवेश करें या nse में। तो फ्रेंड्स, पहले समझते हैं BSE nse क्या है। NSE and BSE दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज हैं। NSE national stock exchange and BSE Bombay stock exchange. BSE में करीब 5000 से भी ज़्यादा कंपनी लिस्टेड हैं और ये एशिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है, जबकि nse में लगभग 1600 के करीब कंपनी लिस्टेड हैं। दोनों एक्सचेंज पर आप पैसा लगा सकते हैं। दोनों एक्सचेंज में फर्स्ट डिफरेंस शेयर्स के प्राइस में होता है, लेकिन ये बहुत माइनर होता है। एग्जाम्पल, अगर एक्स वाई जेड कंपनी का share BSE पे 480 का है तो nse पे करीब 481 का होगा। स्टॉक ब्रोकर Angel broking के अकॉर्डिंग nse एंड BSE पर टैक्स लगाने का तरीका अलग-अलग होता है, इसमें भी बड़ा डिफरेंसेस नहीं होता। तो किस में पैसा लगाना चाहिए? अगर आप नए हैं और लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाना चाहते हैं तो BSE बेहतर विकल्प है। अगर आप बाजार की अच्छी नॉलेज रखते हैं तो nse चूज़ कर सकते हैं। nse में आप trading, derivatives, future and option में भी पैसा लगा सकते हैं। According to Angel broking, NSE का सॉफ्टवेयर बेहतर है, जिससे हाई रिस्क ट्रांजैक्शन किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहता है, कैसे लगाएं पैसे? किसी भी ब्रोकर के जरिए आप पैसे लगाएंगे तो वह दोनों पर ही रजिस्टर्ड होते हैं। फिर भी बाय और सेल करते वक्त आप अपनी पसंद का एक्सचेंज चूज़ कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन आपको मिलते हैं। वैसे आपको उस कंपनी पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए जिस कंपनी पर इन्वेस्ट कर रहे हैं एक्सचेंज से ज़्यादा। फ्रेंड्स, अगर आप भी stock market में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं तो Angel broking फ्री में अकाउंट ओपन की फैसिलिटी देती है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप चाहें तो वहां से फ्री में ओपन कर सकते हैं। मेरी ओर से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपनी समझ और financial advisor से सलाह लेकर ही इन्वेस्ट करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड share. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.